नमस्कार सभी को, मैं Mattu Kewat. मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से गणित विषय में देखिए, खाली चौखटों में सही संख्याएँ लिखो। तो इन सवालों को ध्यान से देखिए, इसमें क्या हमें लिखना है। जैसे देखिए, पहला सवाल है 530 सेंटीमीटर है ये, तो इसमें हमें मीटर और सेंटीमीटर को अलग करना है। तो इसमें हमें करना क्या होगा, आपको जानकारी है। इसमें पाँच मीटर है और ये तीस सेंटीमीटर है, तो इस पाँच को हमें यहाँ लिखना होगा पाँच मीटर और तीस सेंटीमीटर। तो इस तरह से इन खाली चौखटों में भरा जाएगा। इसमें पाँच मीटर आ जाएगा और इसमें तीस सेंटीमीटर आ जाएगा। दूसरा सवाल है, देखिए एक हज़ार दो सौ चालीस मीटर है। अब इसमें हमें क्या करना है, किलोमीटर किमी अर्थात किलोमीटर और मीटर को अलग करना है। तो इसमें हमें देखिए, आपको जानकारी है कि एक मीटर बराबर एक हज़ार किलोमीटर, तो एक जो है एक ये जो है एक किलोमीटर है और इसमें 240 जो है ये मीटर है। तो इस डिब्बे में हमें 240 भरना होगा और इसमें एक भरना होगा। तो इस तरह से इसमें एक मीटर और 240 सेंट, एक किलोमीटर और 240 मीटर है। तीसरा सवाल है, देखिए 845 सेंटीमीटर को मीटर और सेंटीमीटर में बदली करना है। तो ये सवाल देखिए, पहला सवाल जिस तरह से 530 सेंटीमीटर को हमने 5 मीटर और 30 सेंटीमीटर में लिखा, उसी तरह से तीसरे सवाल में भी हमें वही करना होगा। पहले डिब्बे में कितना आएगा, 8 मीटर आएगा, ये हमने लिख दिया 8 मीटर, और दूसरे डिब्बे में हम इसको लिखेंगे 45 सेंटीमीटर। तो 845 सेंटीमीटर में 8 मीटर है और 45 सेंटीमीटर है। अब चौथा सवाल देखिए यहाँ है, 1250 सेंटीमीटर है। तो 1250 सेंटीमीटर है, तो इसमें हमें क्या करना है, मीटर और सेंटीमीटर हमें इसमें लिखना है। तो इसमें देखिए 12 मीटर हो जाएगा, दहाई का अंक 12 मीटर हो जाएगा और पचास सेंटीमीटर हो जाएगा। तो एक हज़ार दो सौ दो सौ पचास सेंटीमीटर में बारह मीटर होगा और पचास सेंटीमीटर होगा। तो इस तरह से इन डिब्बों को हमें भरना है। और अगला सवाल है तो पांचवा सवाल हम देखते हैं, दो हज़ार पाँच सौ पचहत्तर मीटर है ये, और इसे हमें क्या करना है, किलोमीटर और मीटर में लिखना है। तो देखिए इसमें ये दो किलोमीटर हो जाएगा और 275 जो है ये मीटर हो जाएगा। तो इस तरह से 2275 मीटर में दो किलोमीटर और 275 मीटर होगा। इन डिब्बों में हमें दो भरना है इसमें, और इसमें 275 भरना है। छठवां सवाल है, चार हज़ार नब्बे मीटर है। अब इसमें किलोमीटर और मीटर हमें लिखना है, तो इसी तरह से इसमें हम लिखेंगे चार किलोमीटर और इसमें लिखेंगे नब्बे मीटर हो जाएगा। तो इस तरह से चार हज़ार नब्बे मीटर में चार किलोमीटर और नब्बे मीटर होगा। और अगला सवाल है, चार लीटर है, तो चार लीटर में कितना मिलीलीटर होता है, इसे हमें लिखना है। तो चार लीटर में चार हज़ार मिलीलीटर होगा, तो इसमें हमें चार हज़ार लिखना होगा। इसके बाद है देखिए डेढ़ लीटर हमें लिखना है। तो डेढ़ लीटर लिखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, डेढ़ लीटर में कितना मिलीलीटर होता है, तो डेढ़ लीटर में एक हज़ार पाँच सौ मिलीलीटर, तो इस तरह से इसमें एक हज़ार पाँच सौ मिलीलीटर ये भरना होगा। और अगला सवाल है देखिए एक हज़ार मीटर लिखा गया है। अब एक हज़ार मीटर में कितना किलोमीटर होगा, तो एक हज़ार मीटर में एक किलोमीटर होगा। कितना होगा, एक किलोमीटर होगा। हम्म। अगला सवाल है देखिए एक लीटर में कितना मिलीलीटर होता है, इस डिब्बे में हमें भरना है। तो एक लीटर में एक हज़ार मिलीलीटर होता है। तो इस तरह से इसमें एक लीटर बराबर एक हज़ार मिलीलीटर और एक हज़ार मीटर बराबर एक किलोमीटर होता है। डेढ़ लीटर बराबर एक हज़ार पाँच सौ मिलीलीटर, चार लीटर बराबर चार हज़ार मिलीलीटर। और अगला सवाल है देखिए इसमें पौने चार लीटर है ये। पौने पौने चार लीटर अर्थात तीन लीटर और सात सौ पचास मिलीलीटर। तो इसको हम लिखेंगे पौने चार लीटर को तीन हज़ार सात सौ पचास मिलीलीटर। तो इस डिब्बे में तीन हज़ार सात सौ पचास भरा जाएगा। अब हमें लिखना है सवा लीटर। सवा लीटर में कितना मिलीलीटर होता है? तो सवा लीटर में लिखने के लिए हमें एक हज़ार दो सौ पचास मिलीलीटर इस तरह से लिखना होगा। तो सवा लीटर बराबर एक हज़ार दो सौ पचास मिलीलीटर, पौने चार लीटर बराबर तीन हज़ार सात सौ पचास मिलीलीटर, एक लीटर बराबर एक हज़ार मिलीलीटर। तो इस तरह से इन दिए गए खाली चौखटों में हमें सही संख्या को भरना है। तो आप इस वीडियो के माध्यम से खाली चौखटों में उचित संख्याएँ भरिए, इसका वाचन करिए, लेखन करिए, श्रवण करिए। धन्यवाद सभी को।